बहुत ही अच्छा लगा। जो एक्सपेक्टेड था वैसे।
तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 19 अक्टूबर को सनी देओल ने अपना जन्मदिन बड़े ही धूमधाम से हैदराबाद में सेलिब्रेट किया है। बता दें कि सनी देओल के इस खास मौके पर सनी देओल की फिल्म जाट के क्रू मेंबर्स और जाट फिल्म के डायरेक्टर गोपीचंद मालिनेनी भी नजर आए हैं। दोस्तों, इसी के साथ बता दें कि सनी देओल का जन्मदिन मनाने के लिए दुनिया भर के फैंस उनके जन्मदिन पर उनसे मिलने के लिए हैदराबाद पहुंचे हैं। इसी के साथ ही सनी देओल के छोटे भाई बॉबी देओल भी उनके जन्मदिन को उनके साथ सेलिब्रेट करने के लिए हैदराबाद पहुंचे। इसी के साथ ही अनिल शर्मा जो कि गदर फिल्म के डायरेक्टर हैं, उन्होंने भी सनी देओल को उनके बर्थडे के मौके पर हैदराबाद में ज्वाइन किया है। लेकिन दोस्तों, बता दें कि इस समय सनी देओल के जन्मदिन पर जो सबसे खास बात रही है वो है जाट फिल्म में सनी देओल का फर्स्ट लुक। जी हाँ दोस्तों, सनी देओल ने अपने जन्मदिन के मौके पर अपने फैंस के लिए बड़ा तोहफा दिया है। उन्होंने अपने जन्मदिन के मौके पर जाट फिल्म का फर्स्ट लुक भी जारी कर दिया है। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सनी देओल का जाट फिल्म का ये फर्स्ट लुक बहुत ही अट्रैक्टिव है। इस फिल्म के अनाउंसमेंट के साथ ही मेकर्स ने इस बात का भी ऐलान किया था कि ये अब तक की सबसे बड़ी एक्शन मूवी होने वाली है। तो दोस्तों, इस पोस्टर को देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इस फिल्म में सनी देओल का एक्शन कितना होने वाला है। दोस्तों, बात कर लें पोस्टर के बारे में तो पोस्टर में सनी देओल बहुत ही गुस्से में नजर आ रहे हैं। उन्होंने अपने हाथ में एक बड़ा सा पंखा पकड़ रखा है। दोस्तों, बता दें कि इस पंखे के साथ ही हमें गदर फिल्म की भी याद आ रही है। दोस्तों, बता दें कि इस पंखे को देखने के साथ ही हमें गदर फिल्म की भी याद आ जाती है। इसमें सनी देओल ने हैंडपंप उखाड़ कर सभी लोगों का दिल जीत लिया था। तो दोस्तों, अब ऐसा लग रहा है कि सनी पाजी ने पूरे का पूरा एक पंखा ही उखाड़ लिया है दुश्मनों से निपटने के लिए। इसी के साथ बता दें दोस्तों कि सनी पाजी का ये एक्शन अवतार देखकर साउथ से लेकर बॉलीवुड तक में हंगामा मचा हुआ है। दोस्तों, बता दें कि बड़े-बड़े कलाकारों के रिएक्शन भी देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों, बता दें कि इसी में हमें Hema Malini का भी रिएक्शन देखने को मिला। Hema Malini जो कि सनी देओल की सौतेली मां है। Hema Malini भले ही सनी देओल के परिवार से दूरियां बनाए रखती हैं, लेकिन फिर भी उनके दुख सुख में हमेशा काम आती हैं और साथ में खड़ी रहती हैं। दोस्तों, बता दें कि Hema Malini और ईशा देओल ने भी सनी देओल के पोस्ट पर रिएक्ट करते हुए नजर आए हैं। दोस्तों, बता दें कि ईशा देओल ने सनी देओल को उनके जन्मदिन की बधाई देते हुए उनके पोस्ट के बारे में भी लिखा है। उन्होंने उनके जन्मदिन की बधाई देने के साथ उनकी फिल्म SDGM यानी कि जाट के फर्स्ट लुक पर भी कमेंट किया है। उन्होंने कहा कि इस बार मचेगा असली गदर। तो दोस्तों, आप लोगों को हमारी जानकारी कैसी लगी? अगर आप लोगों को हमारी जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।